All right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now आज के पेपर में डिस्कस करने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। म्यांमार में हुआ है मिलिट्री कूप, अमेजॉन जीता है फ्यूचर रिलायंस डील से। अब यहाँ पर ये चीज़ें क्या है, हाई कोर्ट क्या है, यूएपीए एक्ट क्या है, एडिटोरियल में बहुत सारी बजट की चीज़ें दी गई हैं, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म, बहुत सारे हमारे जवान जो हैं वो शहीद हुए हैं, उसके पीछे मेंस का कारण क्या होगा। तो बहुत सारी चीज़ें आज के पेपर में डिस्कस करने के लिए हैं। हमारा हिंदू एनालिसिस यूनिक क्यों रहता है, क्योंकि हम जितनी भी चीज़ें डिस्कस करते हैं वो नोट्स के फॉर्म में कहते हैं। और आज की मैं प्रीलिम्स चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं, जैसे जल जीवन मिशन है, लिंगराज टेम्पल है, उसका रीडेवलपमेंट हो रहा है उड़ीसा में, तो इन सब के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। बट विदाउट मूविंग फर्दर आप टेलीग्राम ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, सर्च बॉक्स में टाइप करना है pr publication, तो आप इस ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। नाउ यहाँ डेली के बेसिस पर पीडीएफ लिंक और दूसरे जो हम एक प्रीवियस ईयर बेस्ड, एक करंट एडिटोरियल बेस्ड आपको एक क्वेश्चन देते हैं और उसके बेसिस पर लाइव आंसर राइटिंग एनालिसिस भी होता है। आप हमारे pr publication के पेड कोर्सेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर पेड कोर्सेज को ज्वाइन करने के लिए करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ। ईयरली प्लान ले सकते हैं फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, जिसमें पूरे दो साल के करंट अफेयर मिल आपको मिल जाएंगे। Date wise current affair, monthly magazine, NCERT class six to twelve, chapter wise notes, phone guidance, answer writing daily करवाई जाती है। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर गूगल पे या फ़ोन पे कर सकते हैं। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर हमें व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। जैसे हमारा प्राइवेट स्टडी मटेरियल अगर मैं आपको यहाँ पर शो करूँगा तो हमने january मंथ की मंथली मैगजीन ऑलरेडी दे दी है, जो हम डेट वाइज करते हैं। अब सात सौ से ज़्यादा मेंबर हैं। अब इस पर आपको क्या करना होता है कि सिर्फ आपको january की, जिसने january की वीडियोस नहीं देखी हैं सपोज, तो वो january की मंथली मैगजीन वैसे ही पढ़ लेगा, क्योंकि अगर हमारी एक वीडियो आपने देखी है तो आप उसको ऑलरेडी समझ पाएंगे। फिर उसके बाद क्या करना है, फैब से डेली के बेसिस पर नोट्स बनाने हैं, ठीक है। जो हाईलाइटेड वर्जन होता है वो भी हम आपको शो कर देते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का मेजर डिस्कशन। सबसे पहले यहाँ पर अमेजॉन से आप सब लोग जो है कुछ ना कुछ ऑर्डर करते होंगे, तो उस कंपनी से रिलेटेड यहाँ पर डिस्प्यूट है। अब ब्रॉड टर्म्स में हम क्या समझेंगे कि सपोज कभी कंपनी का डिस्प्यूट हो जाता है, जैसे सपोज मान के चलो अब तो फ्लिपकार्ट इंडिया की नहीं रही जनरली, वॉलमार्ट ने उसको भी ले लिया था, बट अभी हम देखेंगे जैसे अमेजॉन है, जैसे कोई इंडिया की मान के चलो कोई ई कॉमर्स की वेबसाइट मान लो एक्स वाई जेड, ठीक है, कोई भी हो सकती है, और उसका डिस्प्यूट चलता है किसी फर्दर दूसरी कंपनी के साथ। तो यहाँ पर डिस्प्यूट के लिए कोई मैकेनिज्म है क्या जो सॉल्व करे? तो सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर, इस तरह से बहुत सारे आर्बिट्रेशन सेंटर होते हैं देखो जो कि order of Singapore arbitration centre enforceable in India, ये कहाँ पर इन्फोर्स, भारत में भी ये कानून लागू होंगे, इसके प्रोविजन लागू होंगे, ठीक है। तो अगर कभी आपके मन में आता है कि कभी ऐसे डिस्प्यूट हो जाएं तो वो सॉल्व कौन करेगा या उसके लिए डिसीजन कौन सुनाएगा, तो आपको याद होना चाहिए सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर, जिसे एस आई ए सी कहते हैं। ये तो ब्रॉडर टर्म में आपने ये समझ लिया कि ये न्यूज़ में बताना क्या चाह रहा है, बट अभी के बेसिस पर इसको मैं समझा देता हूँ ये हुआ क्या है। बहुत सिंपल है। 2019 में क्या होता है कि अमेजॉन तो आप सबको पता है बड़ी कंपनी है, जेफ बेजोस पूरे वर्ल्ड के अमीर इंसान हैं, तो 2019 में वो क्या करते हैं, स्टेक खरीदते हैं। कहाँ पर? Future coupons in a deal that e commerce firms included a first right of refusal in any stake sale in Future Retail. अब फ्यूचर रिटेल्स में, ठीक है, फ्यूचर रिटेल लिमिटेड में अमेजॉन स्टेक खरीद लेता है, मान के चलो बहुत सिंपल सा है, शेयर खरीद लेता है एक तरह से, ये मान के चलो, ठीक है। 2020 में क्या करता है, वही जो फ्यूचर ग्रुप है वो बोलता है कि वो अपने सारे बिजनेसेस को बेच देगा, इंक्लूडिंग रिटेल और होलसेल को भी बेच देगा। अब इसमें अमेजॉन कहता है इसमें तो हमारा भी रिटेल है, हमारा भी शेयर है, तो इस पर डिस्प्यूट हो जाता है, ठीक है। अब क्या होता है, अमेजॉन जीत जाती है। The Singapore International stay the Future Reliance deal, जो फ्यूचर रिलायंस डील है, अब यहाँ पर फ्यूचर जो ग्रुप है, देखो बहुत सिंपल है, तीन चीज़ें हैं, फ्यूचर ग्रुप है, उसका स्टेक है, रिटेल, तो अमेजॉन ने 2019 में इसके कुछ शेयर खरीदे, बट फ्यूचर ग्रुप 2020 में आता है कि ये वो कहता है कि हम अपना सारा बिजनेस बेचना चाहते हैं, स्टेक बेचना चाहते हैं, और आपके जो अमेजॉन ने भी खरीदे हैं उसको भी बेच दो। अमेजॉन कहता है कि हमने खरीदा, हम क्यों बेचें आपके, ठीक है, अगर आप किसी के साथ मर्ज कर रहे हो तो हमारा स्टेक फिर भी रहेगा, बट ऐसा जो फ्यूचर ग्रुप है वो नहीं मानता। बट अभी यहाँ पर इसमें अमेजॉन जीत चुका है, ठीक है। ये न्यूज़ थी, आपको इसमें UPSC से रिलेटेड कोई जानने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बट मैंने ब्रॉडर व्यू पॉइंट बता दिया कि अगर ऐसा सपोज कभी इंडियन कंपनी जो है इन्वॉल्व होती है, जैसे रिलायंस इन्वॉल्व है, वैसे दूसरी कंपनी इन्वॉल्व रहती है, तो ऐसा सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर का जो डिसीजन होगा इन्फोर्सेबल होगा भारत में। ओके, नेक्स्ट सेकंड न्यूज़ क्या आती है? सेकंड न्यूज़ आती है सू काई पार्टी डिमांड्स हर रिलीज। अगर सबसे यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात यह है, आंग सान सू काई, इनका म्यांमार में अभी जो है मिलिट्री कूप हो चुका है। अब बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे कि ये मिलिट्री कूप क्या होता है। बहुत सिंपल सा है, जब आर्मी जो है कंट्रोल करे पूरा, अभी जैसे आप सबको पता है PM, president, council of minister पूरा देश चलाते हैं। अब इसी में सपोज अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं होगा, बट अनफॉर्चुनेटली जो हमारी मिलिट्री है, नेवी है, एयरफोर्स मिलके बोलती है कि हम कंट्रोल करेंगे क्योंकि उनके पास डिफेंस है पूरा, ठीक है।
ओके, तो इसी को क्या कहते हैं, मिलिट्री कूप कहते हैं कि जनरली जब अब हर चीज़ पूरे देश में आर्मी कंट्रोल कर रही होती है उसे मिलिट्री कूप कहते हैं। म्यांमार में ऐसा क्यों हुआ? म्यांमार में इसलिए हुआ क्योंकि बहुत ज़्यादा जो अपोजिशन पार्टी थी और जो मेन पार्टी थी उनके बीच में एक डिस्प्यूट रहा कि कहीं ना कहीं जो नवंबर में इलेक्शन हुए थे 2020 में, वो उस पर इरेगुलरिटीज़ थी और इसके बेसिस पर अपोजिशन ये बोलती है कि नहीं, ये जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है, रूलिंग गवर्नमेंट जो अभी काम कर रही है वो जो है इसके लिए नहीं बनी है, क्योंकि जो नवंबर में इलेक्शन हुए थे वो इरेगुलरिटीज़ उनमें बहुत सारी थी। तो इसी के चलते हुए म्यांमार में कूप हमें देखने को मिला। नाउ अब बात करते हैं नेक्स्ट न्यूज़ में। नेक्स्ट न्यूज़ में है alarm over damage to heritage site. अब आप सबको पता होना चाहिए, ये हम ऑलरेडी तीन या चार दिन पहले फिर से कर चुके हैं, आज इसका रिवीजन होगा। इलेवेंथ सेंचुरी लिंगराज टेम्पल उड़ीसा में, कहाँ है कैपिटल जो उड़ीसा में है, किसकी कैपिटल क्या है, भुवनेश्वर। ओके, नाउ अब यहाँ पर क्या हो रहा है, अब आप सबको पता था यार कोविड नाइन्टीन के टाइम में सभी राज्यों का जो इकोनॉमी थी वो डामाडोल हो चुकी थी, उनको जीएसटी का शेयर नहीं मिल रहा था, पिछला ही अभी मिला है, उससे पिछला तो मिला ही नहीं है। और किसी भी राज्य की इकोनॉमी बहुत पीछे चल रही थी, उनके पास पैसा नहीं आ रहा था। तो उसके चलते हुए उड़ीसा सरकार ने क्या कहा कि हम क्या करेंगे, अपने टूरिज्म को प्रमोट करेंगे। अब कैसे प्रमोट करेंगे, जो हमारे हेरिटेज साइट हैं, जो ऐसे मंदिर हैं जहाँ श्रद्धालु आते हैं, उसको रिडेवलप करेंगे। और जहाँ पहले सिर्फ अगर मैं बात करूँ पंद्रह सौ से पंद्रह हज़ार से दस हज़ार के डिवोटीज़ आ रहे हैं, तो उसको ऐसा करना है कि दो लाख डिवोटीज़ वहाँ पर आ जाएं, इस तरह से रिडेवलपमेंट उसका करना है। बट उसके चलते हुए यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि हेरिटेज साइट को डैमेज हो रहा है। ठीक है, बहुत सिंपल सी चीज़ बता दी मैंने आपको, रीज़न बता दिया कि यार कोविड नाइन्टीन के समय में सभी राज्यों का डामाडोल चल रहा था, इकोनॉमी का पैसा नहीं आ रहा था, तो वो कुछ ना कुछ कर रहे थे कि पैसा लाया जाना चाहिए। तो उसी के चलते हुए रिडेवलपमेंट का प्लान हुआ और उसी के चलते हुए रिडेवलपमेंट प्लान तो हुआ, बट साथ साथ में जो रिडेवलप किया जा रहा है वो ज़्यादा डैमेज ज़्यादा कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर ये पूरी आपको न्यूज़ समझा दी है मैंने, बट अब यहाँ पर क्या है कि इलेवेंथ सेंचुरी का लिंगराज टेम्पल यहाँ पर मेंशन है, इसको कर लेते हैं डिटेल में थोड़ा सा। और यहाँ पर ई काम्र या काम्र क्षेत्र का भी मेंशन है। ओके, तो ये डिस्कस कर लेते हैं। नाउ आज के न्यूज़पेपर में क्या आया था, लिंगराज टेम्पल आया था। इससे पहले थर्ड February की और बजट की कल की हमने पीडीएफ शेयर कर दी है प्राइवेट करंट नोट्स में, और दूसरा january मंथ की भी कंपाइलेशन भेज दी है। ठीक है, नाउ स्टार्ट करते हैं लिंगराज टेम्पल उड़ीसा में। अभी हुआ क्या था, रिडेवलपमेंट प्लान जैसा मैंने न्यूज़ में बताया था, ई काम्र क्षेत्र का भुवनेश्वर में रिडेवलपमेंट प्लान चल रहा था। ई काम्र क्षेत्र है क्या, बहुत सिंपल है, इसे टेम्पल सिटी ऑफ भुवनेश्वर भी कहते हैं। यहाँ पर बहुत सारे एंशिएंट सैंडस्टोन है, टेम्पल्स हैं, हेरिटेज हैं, पॉन्ड्स हैं, वाटर टैंक है, मतलब, मतलब एक सीरीज में है। और उसी में से एक चीज़ आती है हमारे लिंगराज का टेम्पल। लिंगराज का टेम्पल इलेवेंथ सेंचुरी में बनाया गया था, लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड है, लार्जेस्ट सिटी है भुवनेश्वर में।
और ये माना जाता है कि इसे सोमवंशी राजा ययाति फर्स्ट ने बनाया था। मेन टावर जो टेंपल का है 180 फीट ऊंचा है, जो कि सबसे बड़ी बात है। रेड स्टोन से बना है और कलिंग स्टाइल का आर्किटेक्चर इसमें देखने को मिलता है। चार सेक्शन है पूरे मंदिर में, जिसमें गर्भ सेक्शन है, भोग मंडप है जहां पर लोगों को प्रसाद दिया जाता है, नाट्यशाला है जहां पर डांस नृत्य किया जाता है भगवान को खुश करने के लिए। ओके, और दूसरा आपको इसमें और क्या जानना है, the temple is out of bounds for non Hindus. दूसरा सबसे बड़ी बात है, लिंगराज टेम्पल के बगल पे उसके उत्तरी छोर पर एक लेक है जिसका नाम है बिंदु सागर लेक। ये चीज़ याद रखना। ओके, बिंदु सागर लेक उड़ीसा में। और दूसरे भी ऐसे यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं, जैसे मैं कहूँगा जगन्नाथ टेम्पल, तारा तारिणी टेम्पल, उदयगिरी और खंडगिरी केव्स। अगर ये पूछा जाए ये किस राज्य में है तो आपको पता होना चाहिए। नाउ अब बात करते हैं आज के एडिटोरियल में। सबसे पहला जो एडिटोरियल मैं ये कहूँगा कि कल बजट 2021-2022 पास हुआ, उसकी पीडीएफ और वीडियो एनालिसिस कल के 2 फरवरी के पूरे न्यूज़पेपर में फैली हुई थी। अभी हम देखेंगे कि अभी यार इलेक्शन भी आने वाले हैं किन राज्यों के, केरल के, तमिलनाडु के, वेस्ट बंगाल के और आसाम के। ओके, अब यहाँ पर सिंपल सी बात है, अभी प्रेजेंट रूलिंग पार्टी सेंट्रल में कौन है, बीजेपी है, और उसी ने बजट पास किया। तो यहाँ पर पूरे एडिटोरियल में एक ब्रॉडर व्यू पॉइंट ये दिया जा रहा है कि क्या बजट एक इंस्ट्रूमेंट है पॉलिटिक्स के लिए भी, यानी कि आप पॉलिटिक्स का कुछ पार्ट प्ले कर सकते हो, अपनी पार्टी जिताने के लिए एक पार्ट प्ले कर सकते हो बजट में। ऐसा कुछ एडिटोरियल ने बात की है और इसके पीछे कुछ हमारे पास एग्जाम्पल भी दिए हैं। जैसे चार स्टेट में अभी इलेक्शन होने वाले हैं, केरला, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल और आसाम में। और बजट में आप देखोगे इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं उन्हीं राज्यों में ज़्यादा फोकस करते हुए प्लान किया गया है। जैसे massive roll out 65,000 crore for development of national highway 66 corridor Kerala में, और कोची मेट्रो को भी रीडेवलप किया जाएगा, पहला। दूसरी बात, वेस्ट बंगाल में एक नया इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है ओपन किया जा रहा है, covering 675 kilometre of national highway, और इसमें एक्सपेक्टेड इन्वेस्टमेंट 25,000 करोड़ रुपए है। तमिलनाडु में वैसे ही प्रोजेक्ट हैं, मैं ज़्यादा डिटेल पर नहीं जाऊंगा कि यार मेट्रो बनाई जा रही है टू फेज में वगैरह वगैरह। वैसे ही आसाम में भी चीज़ें की जा रही हैं। तो यहाँ पर एडिटोरियल का सीधा सीधा कहना है कि बजट एक इंस्ट्रूमेंट है पॉलिटिक्स का भी, but it should not be predicted entirely on immediately electoral calculation. यहाँ पर एडिटोरियल बहुत सिंपल सी बात यह कहता है कि यार इलेक्टोरल कैलकुलेशन के बेसिस पर हम इसको डायरेक्ट ये नहीं कह सकते हैं कि पूरा ही बजट इलेक्शन के बेसिस पर बनाया गया है, बट यस इनडायरेक्टली हम कह सकते हैं कि ये एक पॉलिटिक्स का, पॉलिटिक्स के लिए एक इंस्ट्रूमेंट हो सकता है। ठीक है, तो पूरा ये एडिटोरियल है, हमारे लिए जानने के लिए कुछ नहीं है, बट आपका ब्रॉडर व्यू पॉइंट मैंने ये बताया कि कहीं ना कहीं जो बजट होता है आगे की स्कीम और आगे के एक पॉलिटिक्स के उसको प्ले करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट की तरह काम तो करता है। एग्जाम्पल ये आप लिख सकते हैं। ओके, Now second, second editorial क्या है? सेकंड एडिटोरियल बहुत सिंपल है, म्यांमार में हुआ है अभी कूप, मिलिट्री कूप, इसके बारे में ऑलरेडी मैं बता चुका हूं, तो कोई ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। जो मैंने स्टोरी बताई वही स्टोरी यहाँ पर लिखी हुई है बस, और कुछ ज़्यादा डिफरेंस है ही नहीं इस एडिटोरियल में। जो ऊपर मैंने पूरी स्टोरी बता दी थी नवंबर में जो इलेक्शन हुए थे करके, तो वो चीज़ें मैंने यहाँ पर बता दी। बस यहाँ पर आपको नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी जो मैंने एनएलडी बोला, यहाँ पर उसकी फुल फॉर्म आपको मिल जाएगी, और उससे ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिलते नहीं है। वही चीज़ें यहाँ पर स्टोरी के बेसिस पर बनाया गया है। ओके, अभी बट अभी इंडिया का यहाँ पर इंस्टांस क्या होना चाहिए? हालांकि जो चाइना के लोग हैं वो तो यही चाह रहे हैं अभी स्टेबिलिटी बने रहे, बट चाइना अपने फ़ायदे के लिए वहाँ पर चीज़ें कर रहा है। चाइना के बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट चल रहे हैं, भारत के भी बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट हैं म्यांमार में। तो एक्चुअल में मैंने यही बोला कि कभी कभी जो नेबर कंट्रीज़ होती हैं, जैसे नेपाल में है वहाँ पर भी इनस्टेबिलिटी है, तो किसी भी एक नेबरहुड कंट्रीज़ के लिए वही फ़ायदा रहता है जहाँ पर स्टेबिलिटी फैल जाए, ओके, स्टेबिलिटी रहे। तो New Delhi immediate reaction to merely express deep concern council following the rule of law and democratic process is unlikely to suffice as long term strategy. तो यहाँ पर न्यू दिल्ली ने भी कंडेम्ड किया है और स्टेबिलिटी जल्दी से जल्दी आए, यही इंडिया के फेवर में रहेगा। Now next editorial पढ़ने के लिए आपको हल्की फुल्की इकोनॉमिक्स होनी चाहिए। अब आप कहोगे सर ये इकोनॉमिक्स का तो मुझे ई नहीं आता क्योंकि मैं दूसरे बैकग्राउंड का हूँ, ठीक है, आ, मेरी आर्ट थी या कोई भी मेरी साइंस थी, तो कुछ भी आप कह सकते हैं, या इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट आपका नहीं था, तो मैं कहूँगा आपसे चिंता करने की बात नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी मेरे डेढ़ डेढ़ घंटे के लेक्चर यूट्यूब पे फ्री पे अवेलेबल हैं, तो आप उनको देख सकते हैं। अब यहाँ पर एक टर्म है, यहाँ पर देखिए एक टर्म है वॉशिंगटन कंसेंसस। ओके, अब ये क्या है, अब इसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा कि इसको कहाँ से करना है डिटेल में, बट उससे पहले इस पूरे आर्टिकल में क्या है। अब ये याद रखना, जब कोविड नाइन्टीन चल रहा था तो कोविड नाइन्टीन के बारे में दो तीन महीने तक जो है आर्टिकल पब्लिश हुए थे, ठीक है। जब वैक्सीन आ गई, मैंने यही बोला दो तीन महीने तक आर्टिकल पब्लिश होंगे। अब बजट आया है तो एक महीने तक तो आर्टिकल चलेंगे, और उन आर्टिकल में उतना ज़्यादा फोकस नहीं करना, क्योंकि कल के आर्टिकल में पूरे न्यूज़पेपर में बजट के ही बारे में था, उसकी पीडीएफ और जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो मैंने आपको बता दी। बट यहाँ पर वॉशिंगटन कंसेंसस क्या होता है इसके बारे में डिस्कस करने से पहले यहाँ पर ये बता दूं कि इसमें जनरली होता क्या है कि सरकार क्या करती है जनरली जो डोमेस्टिक वॉशिंगटन कंसेंसस में डोमेस्टिक इंडस्ट्री को प्रमोट करने की ट्राई करती है, रेदर देन जनरली जैसे uh, क्या किया भारत सरकार ने, जैसे परफॉर्मेंस लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम या प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम भी चलाई। उसके साथ साथ the government has increase duties on import in order to protect the foster domestic industries. और उसके साथ साथ अगर मैं बोलूँ market orthodoxy such as market और ऑर्थोडॉक्सी का मतलब क्या होता है, ये देखो यहाँ पर लिखा है it's goodbye to fiscal orthodoxy और मार्केट ऑर्थोडॉक्सी का अभी यहाँ पर रूल होगा। मार्केट ऑर्थोडॉक्सी का मतलब होता है जैसे जिसमें गवर्नमेंट और ज़्यादा कंट्रोल करे, प्राइवेटाइजेशन कराए। प्राइवेटाइजेशन में अभी आप सबको पता है एल आई सी के I P O जारी किए गए और जो लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है उसमें स्टेक 49% से 74% कर दिया, यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ सकती है। अब इसमें और वॉशिंगटन कंसेंसस का क्या मतलब है, पूरे उसमें मैंने यही बोला डोमेस्टिक अभी मैन्युफैक्चरिंग को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है, बट यहाँ पर एक टर्म था, बाकी ये सब वही चीज़ें दी गई हैं घुमा फिरा के, ठीक है, जो मैंने कल बजट में बात की गई वही चीज़ें इन्होंने घुमा फिरा के दी है। बट आप ये कैसे समझेंगे वॉशिंगटन कंसेंसस होता क्या है, या मार्केट इकोनॉमी या नॉन मार्केट इकोनॉमी होती क्या है, ठीक है। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको बताता हूँ। आप क्या करेंगे, यूट्यूब पर सर्च करेंगे Pankaj sir IAS academy या पंकज सर इकोनॉमिक्स, तो आप इस चैनल को ओपन कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए, ये देखिए यहाँ पर चार वीडियोज़ ऑलरेडी हैं और आज भी लेक्चर अपलोड होंगे, दो लेक्चर और अपलोड हो जाएंगे। तो ये आपको ये वाली वीडियो देखनी है। सबसे पहले तो ये नौ मिनट वाली वीडियो देखनी है जिसमें बताया है कि किस तरह से इकोनॉमिक्स आपने कवर करनी चाहिए। और ये वाली ये देखिए, what is economy, GDP, GNP, ये पूरी डेढ़ घंटे की क्लास है, यानी कि मान के चलो दो घंटे की क्लास है। और what is economy से पहले मैंने इसमें वॉशिंगटन कंसेंसस और दूसरे कंसेंसस पूरे अच्छे से समझाए हुए हैं। मैं दो मिनट में यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं करूँगा, ये फ्री में अवेलेबल है, तो मैं ये सजेस्ट करूँगा कि आप इसको देखें। अब ये आपको कहाँ से मिलेगा अगर लिंक सर्च में नहीं होता तो मैं डेली देखिए, और ये चैनल आपको सब्सक्राइब कर लेना है क्योंकि ये backup channel है, ठीक है। तो आपको कभी अगर न्यूज़ नहीं देखने को मिलती है तो आपको इसी चैनल में मिलेगी। तो ट्राई ये कीजिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसी चैनल में इकोनॉमिक्स से जितनी वीडियो हैं वो आपको मिल जाएंगी। ओके, now next editorial आते हैं। नेक्स्ट एडिटोरियल में भी वही चीज़ें दी गई हैं जो कल हमने डिस्कस की थी। यहाँ पर वही है, इकोनॉमिक सर्वे ये बोलता है कि इकोनॉमिक ग्रोथ 11% होनी चाहिए, और इसको ज़्यादा उसमें मत लेना, एडिटोरियल के जो ये हाईलाइटेड पॉइंट होते हैं मैं मंथली मैगजीन में ऐड कर देता हूँ, ठीक है। आपको बस ब्रॉडर व्यू पॉइंट जानना है यहाँ पर। ओके, फाइनेंस मिनिस्टर ने स्पीच में सिक्स पिलर की बात की गई थी जो कल हमने डिस्कस किया था, छह पिलर कौन-कौन से हैं, और बस पूरे आर्टिकल में यही बताया गया है कि सिक्स पिलर में कितना करोड़ है, कैपिटल एक्सपेंडिचर 3.4 लाख करोड़ रुपए है, वही चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ा 5.5 लाख करोड़ तक। बट यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि एग्रीकल्चर के लिए कोई स्पेशल अनाउंसमेंट नहीं हुई, जैसे एग्जांपल यूरिया को bringing urea under the nutrient based subsidy के अंदर नहीं लाया गया। तो ऐसे ही बहुत सारे कल भी हमने देखे थे कि कौन-कौन से बजट में अभी जो नेगेटिव पॉइंट जिसे आप कह सकते हो, जैसे एग्रीकल्चर के लिए उतना ज़्यादा किया नहीं गया। ओके, तो यहाँ पर ये सब चीज़ें हैं। फिजल डेफिसिट 6.8% है, कल भी हमने डिस्कस किया था। तो यानी कि अब मैं यही बोल रहा हूँ कि आपसे बजट पास हो चुका है तो एक दो महीने तक तो उसके ही एडिटोरियल उसके ही डाटा पर पूरे बनाए जाएंगे, ठीक है। और इससे बढ़िया आप एक ही एडिटोरियल पढ़ो और ज़्यादा इसमें अपने माइंड पर प्रेशर मत डालो कि हाँ बजट कुछ बहुत बड़ी कॉम्प्लेक्स चीज़ है, नहीं, जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं UPSC के लिए वो मैंने आपको बता दी हैं, बस अब आपको उसमें एडिशन करना है। Now next है ओपेड पेज। ओपेड पेज में यूएस और इंडिया के स्टोरी को कंपेयर किया गया है। जैसे 6 january को यूएस कैपिटोल में वहाँ के लोगों ने मॉब आई, यूएस कैपिटोल में बहुत ज़्यादा, अ, जो है वायलेंस देखने को मिला, बहुत सारी बिल्डिंगों को, अ, तोड़ा गया। वैसा ही 20 दिन बाद यहाँ पर भी हुआ रिपब्लिक डे के दिन, और दोनों ही जगह ऐसा देखने को मिला कि वहाँ यूएस कैपिटोल में जहाँ पार्लियामेंट बैठती है, यहाँ पर रेड फोर्ट में हमला किया गया, ठीक है। तो वहीं पर ये चीज़ें बताई गई, भारत में ऐसा क्यों हो रहा है और यूएसए में ऐसा क्यों हो रहा है, वही चीज़ें इन्होंने बताई हैं स्टोरी। यूएसए में क्यों हुआ आप सबको पता है, डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि जो, अ, इलेक्शन हुए थे वो फर्जी हैं, रिजल्ट फर्जी हैं, मैं जीता हूँ, ठीक है। उनका ट्विटर अकाउंट सस्पेंड वगैरह ये सब हुआ है। अब भारत में ऐसा क्या हुआ, भारत में आप सबको पता है 3 फार्म लॉज आए, तो वही चीज़ें पूरी स्टोरी दी गई है, बेमतलब का आर्टिकल यहाँ पर है, ठीक है। जैसे किसी को पता ही नहीं होगा, ओपेड पेज में आर्टिकल ने ये सोचा कि किसी को पता नहीं है, मैं स्टोरी बता देता हूँ, वही चीज़ें यहाँ पर दी गई है। ओके, तो यहाँ पर ऐसा हमें देखने को मिला है। और जनरली पॉलिटिक्स इस पर क्या कर सकती है, इसका मेजर ब्रॉड पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ कि जनरली ऐसे कानून लाने चाहिए जिससे कि ऐसी स्टेबिलिटी, मैं कहूँगा वर्ल्ड की एक ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी है, एक लार्जेस्ट डेमोक्रेसी भारत है, ओल्डेस्ट हमारी यूएसए की है, ठीक है। तो ये, अ, ऐसे आगे इंसिडेंट ना हो, इसके बेसिस पे अच्छे से कानून भी लाने चाहिए। ओके, now next may be आज इस टॉपिक पे, इस ऑपेड पेज पे मैं, अ, एक आंसर राइटिंग करवाऊं। होता क्या है आप सबको पता होना चाहिए, left wing extremism. Now left wing extremism affected ऐसे राज्य जैसे छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ये लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म वाले राज्य हैं जहां पर, अ, नक्सली इंसर्जेंसी बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। अब यहाँ पर क्या होता है, सबसे पहला एक पॉइंट है कि लिटरेसी रेट कम है, दूसरा पॉइंट यह है डेवलपमेंट विकास ज़्यादा नहीं हुआ है, तो लोग चूज़ करते हैं, उनके पास जॉब नहीं होती है, इससे इंसर्जेंसी, अ, फैलाई जाती है। अभी हमने देखने को मिला एक सैड इंसिडेंट हुआ, इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस जिसे आईईडी, इस ब्लास्ट में हमारे जो cobra commando battalion for resolute action unit के हैं, मिस्टर निखिल पी भलेराव ये शहीद हुए और सीआरपीएफ जवान भी बहुत ज़्यादा हमारे 80 पर्सोनल शहीद हुए और ऐसा ये चलते रहता है। 2008 में हुआ था, 2009 से 2010 में भी हुआ था, कितने सारे हमारे जवान शहीद हुए। किस एरिया में? लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म में। अब हमेशा ये क्वेश्चन आता है जनरल स्टडीज़ पेपर थ्री में, इंटरनल सिक्योरिटी में, कि ऐसे राज्यों में लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म में लड़ें कैसे, उनको करें कैसे, ठीक है। तो सबसे पहला सॉल्यूशन तो यही है कि यार हम सीआरपीएफ के जवान यहाँ पर स्टेशन कर देंगे परमानेंटली, तो कहीं ना कहीं वो मॉस्ट के जो अटैक हैं उनको कहीं ना कहीं कम करती है, ऐसा हमें रिजल्ट देखने को मिला है। नंबर ऑफ मॉस्ट इस बार 570 तक मारे गए हैं। सीआरपीएफ जो पर्सोनल के लिए एक पक्का हाउस बना देना चाहिए, परमानेंटली स्टेशन करवा देना चाहिए इन एरिया में, ऐसा सजेशन है। तो दूसरा पॉइंट यही है। डेवलपमेंट के लिए भी प्रोजेक्ट यहाँ पर स्टार्ट करने चाहिए और आपको ये होना चाहिए कि शिक्षा पे काम होना चाहिए, चौथा डेवलपमेंट में काम होना चाहिए, पांचवा रोजगार लोगों को मिलना चाहिए। ये बेसिक सी चीज़ें हैं जो कहीं ना कहीं मॉस्ट के लेवल को कम करती हैं। और इवन आफ्टर लास्ट में ये है कि बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट डिक्लेयर कर दिए गए हैं कि हाँ ये most left wing extremism activities द्वारा अफेक्टेड हैं। सो सीएपीएफ के जवान को परमानेंटली यहाँ पर कुछ सालों तक तो स्टेशन कर ही देना चाहिए। तो मे भी आज का क्वेश्चन यही होगा कि एल डब्ल्यू ई वाले रीजन में किस तरह से प्रोटेक्ट किया जा सकता है। नाउ अब करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट में ये क्या है, Supreme Court uphold bail for man booked under UAPA. अब इस पे क्या है, एक कॉलेज प्रोफेसर के हाथ को भी काट दिया गया था, तो ये पूरा एक केस है, क्रिमिनल केस है, बट एक्चुअल में हमें यहाँ पर यूएपीए के बारे में पढ़ना है कि यूएपीए क्या होता है पहला, और दूसरा इसमें ये भी आपको नहीं पढ़ना है ये क्या है, कौन सी न्यूज़ है, बट यहाँ पर सीबीआई मेंशन है और यूएपीए मेंशन है बस, ठीक है। इन दोनों को रिवाइज कर लेते हैं क्योंकि स्टोरी आपको जाननी बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर प्रोफेसर का हाथ काट दिया गया, यहाँ पर ड्राइवर नेग्लिजेंस कॉज्ड एक्सीडेंट के वजह से यहाँ पर ये पूरा न्यूज़ रहा है। Now news में मेंशन था UAPA, unlawful activities prevention act, quick fact है प्रीलिम्स के लिए, linkage of organised crime with terrorism ये पूछा जा सकता है। हाल ही में जब कोविड नाइन्टीन भी चल रहा था और बहुत सारे प्रोटेस्ट भी चल रहे थे, तो बहुत सारे जर्नलिस्ट को, स्टूडेंट को बुक किया गया था यूएपीए एक्ट के अंदर। यूएपीए एक्ट 1967 में पास हुआ था। एक्चुअल में इसका पूरा ये काम है कि जो भी भारत की इंटीग्रिटी सॉवरेनिटी को डिसरप्ट करेगा उसको बुक कर लिया जाएगा, उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा। इसमें ये एक्ट पावर देता है केंद्र सरकार को कि आप किसी भी एक्ट को अनलॉफुल बता सकते हैं और इसकी मैक्सिमम पनिशमेंट आप सुनेंगे तो हैरान हो जाएंगे, डेथ पेनाल्टी तक मिल सकती है। यूएपीए में जैसे भारतीय को ट्रीट किया जा सकता है वैसे फॉरेन नेशनल को भी आ, उसको भी चार्ज, उसको भी अरेस्ट किया जा सकता है। और सपोज ऐसा कोई क्राइम है जो इंडिया से रिलेटेड हो, इंडिया की सॉवरेनिटी इंटीग्रिटी को वायलेट कर रहा हो, भारत भी वहाँ पर भी सेम उस पर चीज़ें लागू होंगी। ओके, अब मैं कुछ सुधार बता देता हूँ 2004 में क्या हुआ था और 2019 में क्या हुआ था। धीरे धीरे कोई भी एक्ट में सुधार किए जाते हैं। 2004 में किसी भी एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को बोला गया था कि टेररिस्ट एक्ट यहाँ पर इंक्लूड किया गया था और कोई टेररिस्ट जो ऑर्गेनाइजेशन होगी उसको हम बुक कर सकते हैं, जैसे अलकायदा वगैरह वगैरह। मतलब कोई आप कोई एक्स पर्सन इंडिविजुअल है उसको बुक नहीं किया जा सकता था 2004 तक। 2019 में क्या हुआ, इस पर सुधार किया गया। पार्लियामेंट ने यह बोला कि हम किसी एक इंडिविजुअल को भी डेजिग्नेट कर सकते हैं एज ए टेररिस्ट, यानी कि आप टेररिस्ट हो, आतंकवादी हो, डेजिग्नेट किया जा सकता है 2019 के यूएपी एक्ट के अंदर। ये एक्ट एम्पावर करता है एनआईए को कि आप उसकी प्रॉपर्टी सीज कर सकते हो और आप काम कर सकते हो अपने उसमें। फिर है नेक्स्ट सीबीआई था। सीबीआई गवर्नमेंट बॉडीज़ के अंदर आता है। What is CBI? Central Bureau of Investigation, premier investigating police agency है और Ministry of Personnel Pension and Public Grievances के अंदर आती है। और सीबीआई के अच्छी बात बताऊं तो जो कन्विक्शन रेट है 70% तक केस सॉल्व कर लेती है। बट अब क्वेश्चन हमारा UPSC में सीबीआई के डायरेक्टर कैसे अपॉइंट होते हैं वो पूछा जाता है। 2014 तक सीबीआई के डायरेक्टर डीएसपी एक्ट 1946 के एक्ट के अंदर जो होते हैं अपॉइंट होते थे, जो कि Delhi special police establishment act है। बट 2014 में एक लोकपाल एक्ट आता है, वो बोलता है कि एक कमेटी बनाई जानी चाहिए, उसके हेड करेंगे उस कमेटी को पीएम, लीडर ऑफ अपोजिशन होंगे या leader of single largest party या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे या सुप्रीम कोर्ट के जज होंगे। फिर उसके बाद होम मिनिस्ट्री नाम सेंड करेगी, फिर उसके बाद ये कमेटी चूज़ करेगी कि किसको जो है सीबीआई के डायरेक्टर बनाना चाहिए। इसका टेन्योर 2 साल होता है, सीवीसी एक्ट 2003 के अंदर लिखा गया है। Now next है मेंस से रिलेटेड जो न्यूज़ है, 340 डेथ हुई है due to the manual scavenging. Manual scavenging मैं सिंपल भाषा में ये बता देता हूँ, आपके जो ड्रेनेज सिस्टम होते हैं, जो गटर वगैरह होते हैं, उसको बिना किसी इंस्ट्रूमेंट के जो है हाथों से मैनुअल मैनुअली स्क्वेंज करना, मैनुअली उसको निकालना, ठीक है, तो उसे कहते हैं मैनुअल स्क्वेंजिंग। आपने बहुत ज़्यादा वीडियोस देखी होंगी जिसमें जो पर्सन होते हैं सौ सौ रुपये के लिए, इवन दस दस रुपये के लिए इस पूरे जो पॉट होल्स में जाते हैं, ठीक है, गटर में जाते हैं, ड्रेनेज सिस्टम में जाते हैं और वहाँ पर मैनुअल स्क्वेंजिंग करते हैं। और इसके बेसिस पे ये अभी कानून भी लाया गया था, बट फिर भी इस कानून को तोड़ते हुए इतने लोगों की डेथ हुई है। तो एक्चुअल में यहाँ पर बात ये की जाती है कि मैनुअल स्क्वेंजिंग को रोकने के लिए और क्या किया जा सकता है। ओके, उसके बाद है जल जीवन मिशन। अभी आप सबको पता है बजट 2021 और 2022 में कल ही मैंने आपको जल जी सोल स्कीम के बारे में बताया और सोल स्कीम का जिक्र पीडीएफ में भी है और जिसने कल की वीडियो नहीं देखी वो कल की वीडियो जरूर देख ले, क्योंकि उस स्कीम मैंने उसमें बताई है। 20% of demand to be met with reused water, ऐसा मिनिस्ट्री ने कहा। अर्बन वाटर सप्लाई का अभी बहुत ज़्यादा मद्देनज़र यहाँ पर रखा जा रहा है। यहाँ पर पाइप्ड कनेक्शन लोगों के यहाँ होने चाहिए। उत्तराखंड में 72%, जम्मू एंड कश्मीर में 69%, ठीक है। और यहाँ पर इस बार अच्छी चीपर टेक्नोलॉजी का भी यूज़ कर रहे हैं, जैसे मेट्रो नियो, मेट्रोलाइट। और यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि अर्बन लोकल बॉडीज़ को और ज़्यादा फंड देने की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमारी न्यूज़ कौन सी है? Jal Jeevan mission. Now Jal Jeevan mission GS paper one, GS paper two government policies में ये पूछा जा सकता है। राजस्थान ने डिमांड किया है कि सेंट्रल असिस्टेंस हमें ज़्यादा मिले, ऐसा न्यूज़ में रहा था ये, ठीक है। बट एक्चुअल में Jal Jeevan mission seventy third independence day 15 अगस्त 2019 को जो है लॉन्च किया गया था। जल जीवन मिशन का यही पूरा, यही पूरा फोकस था कि 55 लीटर तक वाटर पर पर्सन पर डे मिलना चाहिए एवरी रूरल हाउस होल्ड को। कब तक? 2024 तक। अभी यहाँ पर अर्बन लोकल, अर्बन लोकल बॉडीज़ में भी ये फोकस किया जा रहा है। इसमें लोकल इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप करेंगे, रेन वाटर हार्वेस्टिंग बनाया जाएगा। तो जल जीवन मिशन का पूरा यहाँ पर ये है। फंडिंग पैटर्न के बारे में बात करूँ तो कुछ नहीं, सेंटर और स्टेट के बीच में 90-10 के बेसिस पे हिमालय नॉर्थ ईस्ट के राज्य, दूसरे राज्य हैं तो 50-50% और यूनियन टेरिटरीज हैं तो 100% पूरा सेंटर लगाएगी, ठीक है। जल जीवन मिशन में स्टेट लेवल पर, सेंट्रल लेवल पर, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, विलेज लेवल पर हर एक बॉडी अपनी काम करती है, जिससे ट्रांसपेरेंसी बहुत अच्छी बढ़ जाती है और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ जाती है, ठीक है। गांधी का ग्राम स्वराज यही है कि under the Jal Jeevan mission local village, gram panchayat, sub committee, इन सबको मिला के देखिए ये एक ग्रुप बनाते हैं with 50% women involve in planning, कि किस तरह से इन्वॉल्व करना है, ये सब चीज़ें यहाँ पर डिसाइड की जाती है। नाउ आप बात करते हैं वर्ल्ड लेवल पे, वही पूरे वर्ल्ड लेवल की अगर न्यूज़ देखोगे तो मिलिट्री कूप हुआ, क्यों हुआ, यही चीज़ें डिस्कस की गई इरेगुलरिटीज़ की। China calls for all party to safeguard Myanmar stability, जैसा नेपाल में हुआ था, चाइना यहाँ पर भी अभी घुस रही है। Biden set to review Trump policies, यहाँ पर वही है कि अब जब पॉलिसी जो चेंज होंगी वो हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर एल आई सी का, एल आई सी का आई पी ओ जारी हुआ है। आई पी ओ का मतलब क्या होता है? Initial public offering. सपोज कोई कंपनी है, ये ऑलरेडी मैं बता चुका था, उसको पैसे की ज़रूरत है तो अपने शेयर पब्लिक के लिए इशू कर देगी। वैसे एल आई सी के लिए भी अभी पब्लिक शेयर इशू होंगे जिससे कि वो फंड रेज करेगी। कितना फंड रेज करने की अभी टारगेट है, 1.75 लाख करोड़ रुपए का फंडिंग अभी रेज करने वाली है। तो ये पूरा हमने आज के न्यूज़ में देख लिया है, जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं हाईलाइटेड वर्जन आपको दे दिया गया है। तो आज का एंड कोड हम रखते हैं सैमसंग, ठीक है, सैमसंग आज का एंड कोड रखते हैं। और अगर आपको ईयरली प्लान लेना है तो आप देर नहीं करनी है, आपको seven five zero five one three four eight nine one इस नंबर पर व्हाट्सएप करना है, कॉल भी कर सकते हैं कि किस तरह से ईयरली प्लान ज्वाइन करें। और पूरे दो साल तक आपको यहाँ पर स्टडी मटेरियल मिल जाएगा अगले 2022 तक और पिछले मई 2020 से, यानी कि जो 2021 का प्रीलिम्स भी दे रहे हैं उनके लिए भी ये फ़ायदा करने वाला है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू.